इस मजेदार कहानी की शुरुआत होती है एक ऐसी जगह को दिखाते हुए जहां पर जहरीली बारिश हुआ करती थी। इस जहरीली और खतरनाक बारिश के कारण तो कई सारे लोग अपनी जान गंवा बैठे थे। उस गांव की जनसंख्या तो पूरी आधी हो चुकी थी। आसपास की जो भी नदियां होती है वो इन्हीं पानी की वजह से और भी ज्यादा खतरनाक और जहरीली हो गई, जिससे कि जो समुद्री जानवर पानी में रहा करते थे उनकी भी मृत्यु हो जाती है। शुद्ध पानी की इतनी ज्यादा कमी हो गई कि सभी लोग पानी को काफी ऊंचे दामों में खरीद रहे थे। अब हमें उसी गांव के एक कबाड़ खाने को दिखाया जाता है जहां पर डेविड नाम का लड़का कुछ ढूंढ रहा था। डेविड तो उस कबाड़ खाने से कुछ जरूरत के सामान खोज रहा होता है जिससे कि वो बेचकर कुछ पैसे कमा सके। उसी जगह पर डेविड कई सारे लोगों को देख रहा था जो मर चुके होते हैं। ये वही लोग थे जिन्होंने गलती से समुद्र का जहरीला पानी पी लिया, पर अब तक काफी देर हो चुकी होती है क्योंकि इन सभी की जान चली गई थी। डेविड तो अपने सारे काम की चीज इकट्ठा करके गांव के एक छोटे से जगह पर आ गया था। ये एक ऐसी जगह होती है जहां सारे गांव वाले आकर अपनी कोई चीज के बदले दूसरी चीज लिया करते थे, यानी कि इस जगह पर किसी भी टाइप की करेंसी नहीं चलती थी। किसी को अगर दूसरी चीज लेनी है तो उसे अपनी कोई खास चीज उन्हें देनी पड़ेगी। उस जगह पर तो कई सारे लोग बैठकर आर्म रेसलिंग कर रहे थे और जो भी जीतता उसे काफी सारे पैसे मिलते। फ्रेडी नाम का एक आदमी उन सभी में से सबसे ज्यादा ताकतवर होता है। वो तो वहाँ मौजूद हर एक आदमी से मैच जीतता ही चला जा रहा था। अब हमें डेविड को दिखाया गया जो कूड़ेदान में से कुछ सामान इकट्ठा करके दूसरे आदमी को दे रहा होता है। डेविड ने तो उसे एक बहुत ही पुराना पेन दिया था। तब जाकर वो आदमी डेविड को एक पानी की बोतल और एक किताब देता है। ये किताब टर्बो राइडर की थी जो बहुत ही ज्यादा फेमस कैरेक्टर होता है उस जगह पे। डेविड को तो टर्बो राइडर का वो सुपर हीरो वाला कैरेक्टर काफी ज्यादा पसंद था और वो उसका बचपन से फैन भी होता है। डेविड को तो जैसे ही टर्बो राइडर की वो बुक मिली वो उसे बहुत ही एक्साइटिंग वे में पढ़ने लगा, जैसे कि वो खुद को टर्बो राइडर में इमेजिन कर रहा था। अब हमें फ्रेडी दिखाया गया जिसने कि लगभग सारे लोगों को आर्म रेसलिंग में हरा दिया होता है, पर तभी उसका एक आदमी भागते हुए तुरंत ही फ्रेडी के पास आ गया था। उस आदमी ने फ्रेडी को बताया कि हमारा एक और आदमी गायब हो चुका है, लेकिन इस बार वो और कोई नहीं बल्कि फ्रेडी का छोटा भाई था। दरअसल टाउन लीडर और फ्रेडी के आपस में काफी ज्यादा दुश्मनी बढ़ गई थी और अब टाउन लीडर ने ही एक एक करके फ्रेडी के सारे लोगों को मारना स्टार्ट कर दिया था। उसने तो सबसे पहले फ्रेडी के भाई को किडनैप किया और बुरी तरीके से उसे खत्म कर दिया। फ्रेडी तो ये दर्दनाक बात सुनकर बहुत ही जरा चौंक जाता है और अब उसने डिसाइड कर लिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए वो टाउन लीडर को खत्म करके रहेगा। डेविड तो अब खुले एरिया में आकर टर्बो राइडर की वही बुक बड़े मजे से पढ़ रहा था। वो तो पूरी तरीके से उस बुक के अंदर घुस चुका होता है। तभी थोड़े ही देर बाद डेविड ने नोटिस किया कि उसके साइड में एक अनजान लड़की मौजूद है। ये लड़की तो डेविड को अपना नाम एप्पल बताती है।
एप्पल तो डेविड के काफी ज्यादा पास आकर उससे दोस्ती करने की कोशिश कर रही थी। साथ ही साथ एप्पल ने डेविड के ना चाहते हुए भी उसके हाथ में एक फ्रेंडशिप बैंड बांध दिया होता है। डेविड को कुछ नहीं समझ रहा था कि आखिर ये लड़की चाहती क्या है, लेकिन चौंकाने वाली बात तब हुई जब एप्पल मरे हुए लोगों से जाकर बातें कर रही थी। डेविड ये सारी चीजें देखकर बहुत ही ज्यादा डर गया और वहां से भागने लगा। वो तो अपनी बाइसिकल लेकर एक खुफिया अड्डे पर आ जाता है जहां पर वो छुपा करता था। यहाँ बहुत ज्यादा रात होने के कारण डेविड सोने की कोशिश करता है, लेकिन एप्पल द्वारा पहनाया गया उसके हाथ में फ्रेंडशिप बैंड एकदम से ग्लो करने लगा था। डेविड बार बार ट्राई करता है उस फ्रेंडशिप बैंड को अपने हाथ से निकालने के लिए, लेकिन वो पूरी तरीके से हाथ में बैठ चुका था, इसीलिए उसे निकालने का कोई फायदा नहीं होता। अगले ही मोमेंट में उस फ्रेंडशिप बैंड में से थोड़ा इलेक्ट्रिसिटी का झटका निकलता है, जो लगने के कारण डेविड तुरंत ही बेहोश हो गया। अब हमें फ्रेडी दिखाया जाता है जो अपने कुछ लोगों के साथ बाइसिकल पर बैठकर टाउन लीडर के पास जा रहा था। फ्रेडी भरोसा ही नहीं करता कि उसका भाई मर चुका है। वो किसी भी तरीके से टाउन लीडर के पास जाकर अपने भाई को बचाना चाहता था। हालांकि फ्रेडी का आदमी उसे समझा रहा होता है कि हमें टाउन लीडर के पास नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वो बहुत ज्यादा खतरनाक होने के साथ साथ उसके पास कई सारे लोगों की सेना मौजूद है। इसीलिए हम सभी को टाउन लीडर के पास जाने के बजाय पानी ढूंढना चाहिए, जिसे पीकर हम जिंदा रह सकते थे, क्योंकि जैसा पता है कि इस जगह पर कहीं भी प्योर वाटर मौजूद ही नहीं था। कई सारे लोग बाहर से पानी इंपोर्ट करते थे और इस जगह पर दुगने दामों में बेचा करते। नदियों का पानी तो पूरी तरीके से जहरीला हो चुका था, लेकिन यहाँ फ्रेडी को किसी भी तरीके से टाउन लीडर के पास तो जाना ही था। पर थोड़ी देर के अंदर अंदर फ्रेडी की ये इच्छा भी पूरी हो जाती है, क्योंकि अब तो टाउन लीडर के ही कई सारे आदमी वहां पर आ चुके थे जो उसके आदमियों पर हमला कर रहे होते हैं। टाउन लीडर के लोगों ने तो फ्रेडी के साथियों को जान से मारना स्टार्ट कर दिया था। फ्रेडी भी अब समझ चुका था कि उन लोगों के सामने उसकी कुछ नहीं चलने वाली, इसीलिए वो कुछ भी ना किए खुद को सरेंडर कर देता है। टाउन लीडर के सारे खतरनाक लोगों ने सबसे पहले फ्रेडी के सभी साथियों को खत्म किया और फिर फ्रेडी को लेकर अपने साथ टाउन लीडर के अड्डे पर आ गए। यहाँ डेविड के पास वही अनजान और डरा देने वाली लड़की एप्पल आ चुकी थी। डेविड शुरुआत में तो बहुत ही ज्यादा डर गया था, लेकिन एप्पल डेविड को सिर्फ इतना बता रही थी कि तुम अपनी कॉमिक बुक वहीं पर छोड़ आए थे, इसीलिए मैं ये बुक तुम्हें देने आई हूँ। डेविड भी इस बात से थोड़ा सा रिलैक्स हो जाता है और अब उसे एप्पल से डर नहीं लग रहा था। एप्पल तो सिर्फ डेविड से दोस्ती करके उसके साथ कुछ टाइम स्पेंड करना चाहती थी, इसीलिए डेविड एप्पल को अपने अड्डे पर रुकने के लिए कह देता है। अब यहाँ डेविड अपने पूरे दिन के रूटीन को फॉलो करने जा रहा था, जहाँ पर वो कूड़ेदान में जाकर कुछ सामान इकट्ठा करके लेके आए। एप्पल भी उससे रिक्वेस्ट करने लगती है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। डेविड के पास कुछ ऑप्शन नहीं होता है एप्पल को अपने साथ ले जाने के सिवा, इसीलिए वो एप्पल को अपने बाइसिकल के पीछे बिठाकर दूर लेकर जाने लगता है। डेविड एप्पल को कह रहा था कि भले ही तुम मेरे साथ आ चुकी हो, लेकिन हमें कुछ रूल्स को फॉलो करना होगा जो बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सबसे पहले डेविड ने कहा कि हम जहां भी जाएं, हमारे पास एक पानी की बोतल रहनी ही चाहिए और चाहे कुछ भी हो जाए हमें खतरनाक वाले जोन के अंदर जाना ही नहीं है।
और इस जगह पर खतरनाक जोन बनाए गए हैं जिसके अंदर हमें भूल कर भी नहीं जाना है, क्योंकि वहाँ पर तो हमारी जान को खतरा हो सकता था। अब यहाँ टाउन लीडर के सामने फ्रेडी को पेश किया गया। फ्रेडी तो टाउन लीडर को देखकर बहुत ज्यादा गुस्सा हो रहा था क्योंकि इसी ने ही फ्रेडी के भाई को जान से मारा है। फ्रेडी बहुत ही ज्यादा गुस्सा होकर टाउन लीडर पर हमला करने चला गया, लेकिन टाउन लीडर के कई सारे आदमी उसे पकड़ लेते हैं। एक आदमी ने तो सजा के तौर पर फ्रेडी का एक हाथ ही पूरा काट दिया था। फ्रेडी को तो इन सारी चीजों से बहुत ही ज्यादा दर्द होता है। यहाँ डेविड और एप्पल ट्रेवल करते हुए एक सुनसान जगह पर आ चुके थे। डेविड तो अपने डाउट्स क्लियर करने के लिए एप्पल से पूछता है कि आखिर तुम कहाँ से हो। एप्पल ने बताया कि मैं बहुत ही ब्यूटीफुल जगह से हूँ जहाँ पर तुम भी जा सकते हो, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें वहाँ पर लेकर जाऊंगी। लेकिन डेविड को फिलहाल इस जगह से कहीं भी नहीं जाना था। अब अचानक उस जगह पर बहुत ही ज्यादा मिस्टीरियस आदमी आ जाता है जिसने कि एक जाल की मदद से एप्पल को पूरी तरीके से पकड़ लिया था। डेविड जब ये देखता है तब वो अपनी बाइसिकल लेकर वहां से भागने लगा था। डेविड को लग रहा होता है कि वो आदमी सिर्फ एप्पल को पकड़ने आया है और उसका पीछा नहीं करेगा, पर ऐसा बिल्कुल नहीं होता। एप्पल को जाल के अंदर कैद करने के बाद वो मिस्टीरियस आदमी लगातार डेविड का पीछा करने लगा था। डेविड तो लगातार अपने बाइसिकल पर बैठकर आगे बढ़ ही रहा होता है, तभी अचानक वो जमीन के नीचे बने एक बंकर के अंदर गिर गया था। डेविड को तो थोड़ी सी चोट लगी होती है, लेकिन जब उसने अपनी आंखें खोली तब उसे पता चला कि वो तो एक स्पेसशिप के अंदर आ चुका है। चारों तरफ अच्छे से देखने के बाद डेविड की आंखें खुली की खुली रह गईं, क्योंकि ये स्पेसशिप और किसी की नहीं बल्कि टर्बो बॉय की होती है। ये वही कैरेक्टर होता है जिसकी बुक डेविड बड़े मजे से पढ़ता था। उसे तो ये पहली बार पता चला होता है कि टर्बो बॉय नाम का सच में कोई रियल कैरेक्टर मौजूद है। पर जैसे ही वो कंट्रोल सीट पर जाकर देखता है तो टर्बो बॉय वहां पर मरा पड़ा हुआ था। शायद किसी मिशन के लिए टर्बो बॉय को भेजा गया था, लेकिन जमीन के अंदर कई सालों तक फंसे रहने के कारण उसकी मृत्यु हो गई। स्क्रीन पर तो एक बूढ़ा आदमी बता रहा था कि किसी को तो टर्बो बॉय का सूट पहनकर सच्चाई का साथ देना होगा। डेविड तो बचपन से ही एक सुपर हीरो यानी कि टर्बो किड बनना चाहता था, इसीलिए अब उसने बिना कुछ सोचे मरे हुए टर्बो बॉय का सूट निकाला और अपने बॉडी के ऊपर पहन लिया। डेविड तो इस सूट से बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंट फील कर रहा होता है। वो तो अब तुरंत ही स्पेसशिप से बाहर निकल के उस मिस्टीरियस आदमी के सामने खड़ा हो गया। डेविड उस मिस्टीरियस आदमी से पूछने लगा कि आखिर तुमने मेरी दोस्त एप्पल को कहाँ छुपा कर रखा है, अगर तुम नहीं बताओगे तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। पर वो मिस्टीरियस आदमी बहुत ही ज्यादा अजीब लग रहा था और वो कुछ जवाब नहीं देता। मिस्टीरियस आदमी ने तो अपने हाथ के अंदर कोई खतरनाक वेपन छुपा के रखा होता है, जिससे कि उसने डेविड के ऊपर हमला कर दिया। उसके भी सूट में अलग अलग टाइप की शक्तियां मौजूद थीं। डेविड ने तो अपने हाथ के अंदर से कुछ बहुत ही खतरनाक वाइब्रेशंस निकाले जो मिस्टीरियस आदमी के हमले को तोड़ते हुए उसे पूरी तरीके से खत्म कर देती है। डेविड को तो ये सारी अनोखी पावर्स बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लग रही थी, लेकिन फिलहाल डेविड को एप्पल की लोकेशन का पता लगाकर उसे रेस्क्यू करना है। एप्पल को तो किडनैप करके वो सारे लोग टाउन लीडर के पास लेकर आ जाते हैं। अब हमें टाउन लीडर दिखाया गया जो बहुत ही ज्यादा खतरनाक और भयानक होता है। दरअसल टाउन लीडर अपने आदमियों की मदद से गांव के बहुत सारे लोगों को किडनैप किया करता था।
वो तो उन सारे लोगों को जान से मारकर उनकी बॉडी को ग्राइंड करके बॉडी में से पानी निकालता। और यही रीजन होता है कि गांव में से अचानक कई सारे लोग गायब होना स्टार्ट हो गए थे, क्योंकि टाउन लीडर तो उन सभी को किडनैप करके जान से मारता और बॉडी से पानी निकालता। उसने तो लोगों को मारने का एक काला धंधा स्टार्ट कर दिया होता है। अब थोड़ी ही देर के अंदर डेविड एप्पल को बचाने के लिए उस अड्डे पर पहुंच गया था। डेविड की वो रेड वाली कॉस्ट्यूम देखकर सबसे पहले टाउन लीडर के लोग उस पर हंसने लग जाते हैं, लेकिन डेविड साफ साफ कहता है कि तुम सब एप्पल और बाकी लोगों को छोड़ दो, नहीं तो मैं तुम्हें अपनी सारी पावर्स से खत्म कर दूंगा। डेविड अपनी नई पावर्स के बल पर उन सभी को डराने की कोशिश करता है, लेकिन टाउन लीडर कह रहा था कि जरा मुझे तुम अपनी पावर्स दिखाओ जो तुम्हारे पास है। डेविड जब अपने सूट के अंदर मौजूद इलेक्ट्रिक पंजे को ऑन करता है तब वो तो चालू ही नहीं हो रही थी। दरअसल डेविड के टर्बो बॉय के सूट की बैटरी खत्म हो चुकी होती है, इसीलिए वो कुछ समय के लिए अपनी कोई भी पावर्स यूज नहीं कर सकता था। टाउन लीडर का एक आदमी अब डेविड के साथ आकर जबरदस्ती करने लगता है और उसे लेकर बाकी लोगों के साथ बंद कर देता है। फिलहाल के लिए डेविड थोड़ा सा खुश हो गया था क्योंकि उसी जेल के अंदर एप्पल भी मौजूद होती है। वहाँ फ्रेडी के साथ साथ और भी बहुत सारे लोग मौजूद थे जिन्हें कि टाउन लीडर ने किडनैप किया था। एप्पल तो डेविड को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो रही थी कि आखिरकार वो उसे बचाने के लिए यहाँ पर आ गया। पर अब फ्रेडी सभी को समझाता है कि अगर हमें यहाँ से बाहर निकलना है तो टाउन लीडर के लोगों को खत्म करना होगा और ये काम वो सब साथ मिलकर कर सकते हैं। फ्रेडी द्वारा बनाए गए प्लान से सभी लोग राजी हो जाते हैं और अब सारे किडनैप हुए लोग एक टीम बनकर टाउन लीडर के लोगों पर हमला करने लगे थे। एप्पल और फ्रेडी भी उसमें मदद कर रहे होते हैं लोगों को मारने के लिए। डेविड तो अब गुस्सा होकर डायरेक्टली टाउन लीडर के पास आ चुका था और उससे कहता है कि जितने भी लोगों को तुमने किडनैप किया है उन्हें तुम जल्द से जल्द छोड़ दो, नहीं तो इसका अंजाम बहुत ही बुरा होगा, मैं तो तुम्हें जान से मार दूंगा। लेकिन टाउन लीडर डेविड को अभी भी बच्चा ही समझ रहा होता है, इसीलिए उसने अपने आदमियों को हमला करने के लिए कह दिया था। एक आदमी डेविड को बुरी तरीके से पकड़कर डैमेज दे रहा होता है, लेकिन डेविड का जो टर्बो बॉय वाला सूट था उसके अंदर चार्जिंग अब फुल हो चुकी थी, इसीलिए डेविड अपने इलेक्ट्रिक पंजे को बाहर निकालकर उस आदमी को जलाकर राख कर देता है। टाउन लीडर तो ये सारी चीजें देखकर एकदम शॉक हो चुका था। डेविड तो अब अपनी फुल पावर के साथ टाउन लीडर को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ने लगा, लेकिन टाउन लीडर का एक खास आदमी जिसने कि अपने चारों तरफ एक कवच पहन कर रखा था वो उसकी प्रोटेक्शन के लिए डेविड के सामने आ जाता है। हालांकि डेविड ने अपने इलेक्ट्रिक पंजे से वार किया, लेकिन टाउन लीडर के खास आदमी ने उसके इलेक्ट्रिक वार को आसानी से रोकते हुए दूसरी तरफ फेंक दिया था। वो हमला तो जाकर उस जगह की सबसे बड़ी गैस पाइपलाइन में लग जाता है, जिससे कि उस अड्डे के चारों तरफ गैसेस फैलने लगी थी। फ्रेडी और डेविड तो इस मौके का बहुत ही अच्छे से फायदा उठाते हैं उन्होंने तो एप्पल के साथ किडनैप किए गए सारे लोगों को अड्डे से बाहर निकाला और वहाँ से दूर लेकर चले गए। थोड़ी देर में जब टाउन लीडर को ये बात पता चलती है, तब उसने अपने लोगों से कह दिया कि मुझे डेविड ज़िंदा चाहिए। डेविड और सारे लोग तो एक सेफ़ जगह पर आकर रुक जाते हैं। लेकिन डेविड को सबसे ज़्यादा शॉकिंग बात ये लगी कि एक गोली डायरेक्टली एप्पल को आकर लगी थी, लेकिन एप्पल तो अभी पूरी तरीके से ठीक है। और अब जाकर डेविड को पता चला कि एप्पल कोई इंसान नहीं, बल्कि एक रोबोट है। वो तो एप्पल से काफ़ी डर कर दूर हो जाता है क्योंकि उसे लगता था कि सारे के सारे रोबोट्स बहुत ही बुरे होते हैं। लेकिन एप्पल बता रही थी कि मैं कोई बुरी रोबोट नहीं हूँ, मुझ जैसे रोबोट्स को तो सिर्फ़ फ्रेंडशिप के लिए बनाया जाता है। लेकिन टाउन लीडर ने एप्पल को जो गोली मारी थी वो डायरेक्टली उसके दिमाग में जाकर लगी होती है, जिससे कि एप्पल के बॉडी में मौजूद एक बायो इलेक्ट्रिक मीटर खराब हो चुका था। ये मीटर एप्पल की बॉडी की मेन सिस्टम से जुड़ा हुआ होता है जो उसे लाइफ प्रोवाइड करता था। मीटर के खराब होने के कारण एप्पल की लाइफ धीरे धीरे कम हो रही होती है और अगर जल्दी उस मीटर को ठीक नहीं किया गया तो एप्पल की लाइफ भी खत्म हो जाएगी। इसीलिए अब डेविड एप्पल को लेकर उसी दुकानदार के पास आ जाता है, जिससे कि वो कुछ सामान देकर दूसरे सामान लिया करता था। चौंकाने वाली बात यह थी कि वो दुकानदार जो इतने सालों से यहाँ पर काम करता था, वो अपनी सारी चीज़ें इकट्ठा करके ये गाँव छोड़कर जा रहा होता है, क्योंकि टाउन लीडर और उसके आदमियों द्वारा किए जाने वाले हाल ही में घटनाओं के कारण वो बहुत ही ज़्यादा डर गया होता है। पर अब डेविड जो कि एक टर्बो बॉय था, वो दुकानदार से पूछ रहा होता है कि मुझे एक बायो इलेक्ट्रिक मीटर कहाँ से मिलेगा। दुकानदार ने बता दिया कि तुम्हें इस जगह से साउथ की तरफ़ जाना होगा, जहाँ पर एक बहुत ही बड़ा कबाड़ खाना है। वहाँ से तुम्हें बायो इलेक्ट्रिक मीटर बड़ी आसानी से मिल सकता था। डेविड तो तुरंत ही एप्पल को लेकर उस जगह की तरफ़ निकल जाता है। उस दुकानदार को लग रहा था कि वो अपना सारा सामान इकट्ठा करके यहाँ से बाहर निकल जाएगा, पर अफसोस की बात ये होती है कि कुछ ही देर में टाउन लीडर के वही खास आदमी वहाँ आकर दुकानदार को किडनैप करके टाउन लीडर के पास लेके चले जाते हैं। टाउन लीडर उस दुकानदार से पूछ रहा था कि आखिर एप्पल और डेविड किस रास्ते पर गए हैं। हालाँकि शुरुआत में दुकानदार कुछ भी बता नहीं रहा था, इसीलिए अब टाउन लीडर के आदमियों ने दुकानदार की अतड़ियों में कुछ बाँध दिया था, जिसके बाद वो अगर साइकिल के पेडल मारेंगे तो उसकी सारी अतड़ियाँ बाहर निकल जाएँगी। इतना खतरनाक मोमेंट देखने के बाद तो दुकानदार ने उन्हें सब कुछ बता दिया था। वो तो टाउन लीडर को बता देता है कि डेविड और एप्पल साउथ के डायरेक्शन में गए हैं एक इलेक्ट्रिक मीटर लेने के लिए। अब टाउन लीडर को दुकानदार से इंफॉर्मेशन तो मिल चुकी थी, लेकिन वो फिर भी अपने आदमी से कहता है कि इस दुकानदार को सजा दी जाए। उस आदमी ने तो साइकिल की पेडल मारना स्टार्ट कर दिया, जिससे कि दुकानदार की सारी की सारी अतड़ियाँ बाहर निकल आती हैं। ये मोमेंट तो बहुत ही ज़्यादा दिल दहला देने वाला था। वहीं दूसरी तरफ़ डेविड और एप्पल अब उस जगह पर पहुँच गए थे जहाँ पर बायो इलेक्ट्रिक मीटर मिलता था, पर उन दोनों को ये बात बिल्कुल भी नहीं पता होती कि अब तो टाउन लीडर के लोगों को उनकी लोकेशन का पता चल चुका है। टाउन लीडर का वो शील्ड वाला आदमी अब अपने सभी लोगों को लेकर उस जगह पर पहुँच चुका था। डेविड और एप्पल भी किसी भी तरीके से शील्ड और उसके आदमियों को देख लेते हैं, इसीलिए वो दोनों वहाँ से भागते हुए काफ़ी दूर निकल आए थे। लेकिन चौंकाने वाली बात थी कि उनके ठीक सामने डेंजर जोन चालू हो रहा था। डेविड के नियम थे कि वो डेंजर जोन में कभी भी नहीं जाएगा।
इसीलिए वो अपने सूट के अंदर जितनी भी पावर्स बची हुई थी, उसका इलेक्ट्रिक फायर करके शील्ड के सारे लोगों को मारता जा रहा था। इलेक्ट्रिसिटी का झटका लगने पर ही कई सारे लोग तो एकदम पिघल जा रहे थे। लेकिन टाउन लीडर का वो खास आदमी जो कि एक शील्ड था, वो तो डेविड के वार से बड़ी आसानी से बचते हुए उसके सामने आ चुका था। उसने भी अब अपने हाथ से एक घूमती हुई उड़न तस्तरी निकाली, जो सीधा एप्पल का गला काटते हुए दूर चली जाती है। डेविड तो अब किसी भी तरीके से एप्पल के सर को बचाते हुए डेंजर जोन के अंदर आकर गिर जाता है। वो तो एप्पल का सर लेकर डेंजर जोन में भागता हुआ जा रहा था, जहाँ कूड़े के एक ढेर के पास उसे एक रोबोट का पुतला दिखाई देता है। डेविड ने तो एप्पल का सर दूसरे रोबोट से जोड़ दिया था और उसके सर को बांधने लगा। डेविड भी बहुत ज़्यादा घायल हो चुका होता है, इसीलिए वो भी तुरंत ही बेहोश हो गया। अब हमें अचानक डेविड के बचपन का एक सीन दिखाया जाता है, जहां डेविड के मॉम एंड डैड के पास टाउन लीडर और उसका आदमी आ चुका था। दरअसल डेविड के डैड और मॉम बहुत ही ज़्यादा ईमानदार इंसान थे। उन्होंने तो अपनी मेहनत से काफ़ी सारा पानी अपनी फैमिली के लिए इकट्ठा करके रखा था। लेकिन जब ये बात टाउन लीडर और उसके आदमियों को पता चली, तब वो पानी लेने के लिए डेविड के मॉम एंड डैड के पास आ गए। हालाँकि डेविड के फादर इंसानियत के तौर पर थोड़ा सा पानी टाउन लीडर को देने के लिए राज़ी भी हो जाते हैं, लेकिन टाउन लीडर को जब पता चला कि उनके पास तो काफ़ी भारी मात्रा में पानी मौजूद है, तब टाउन लीडर कहने लगा कि मुझे थोड़ा नहीं बल्कि तुम्हारे पास मौजूद सारा का सारा पानी चाहिए। डेविड के फादर कहते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि ये पानी मैंने अपनी फैमिली के लिए जमा करके रखा है और मैं ये किसी को भी नहीं दूँगा। टाउन लीडर ने अपने आदमियों को आदेश दे दिया था कि इन दोनों को जल्द से जल्द खत्म कर दिया जाए। डेविड के मॉम एंड डैड को तो बहुत ही बुरी तरीके से मार दिया जाता है। डेविड उस समय जो कि बहुत छोटा था, वो दूर से ये सारी चीज़ें देख रहा होता है। वो तो कुछ देर के लिए टाउन लीडर पर बहुत ही ज़ोर से चिल्ला रहा था, लेकिन फिर छोटा डेविड अपने बाइसिकल पर बैठकर वहाँ से दूर चला गया। अब कहानी प्रेजेंट में आती है, जहाँ पर डेविड अपनी आँखें धीरे धीरे खोल रहा था। उसने देखा कि फ्रेडी ने उसे बचा लिया है और वो डेंजरस जोन से उसे बाहर लेकर आ रहा था। फ्रेडी तो डेविड की तारीफ़ कर रहा था उसकी हिम्मत और पावर्स के लिए। यहाँ एप्पल को भी होश आ चुका होता है, जो अपनी नई बॉडी को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो रही थी, लेकिन अब वो डेविड को वापस ढूँढने के लिए दूसरी तरफ़ निकल जाती है। फ्रेडी और डेविड जैसे ही एक खुले मैदान में पहुँचते हैं, तब टाउन लीडर और शील्ड के कई सारे लोगों ने उन्हें चारों तरफ़ से घेर लिया था। फ्रेडी और डेविड भी सामने खड़े हो गए, क्योंकि उनके पास यहाँ से भागने का कोई रास्ता ही नहीं होता। डेविड और फ्रेडी तो अब एक साथ मिलकर सामने आने वाले सभी के सभी लोगों को मारने लगे थे। डेविड उन लोगों को अच्छे से खत्म नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उसका एयर ब्लास्टर कहीं पर गुम हो चुका होता है। फ्रेडी के पास तो अपनी खुद की फाइटिंग स्किल्स थी, जिससे कि वो दूसरों के हमलों से बचते हुए उन्हें गले पर वार कर दे रहा था। डेविड के सामने तो अब एक बहुत ही बुरी लेडी आ जाती है, जो उसे जान से मारने की कोशिश कर रही थी। तभी पीछे से एप्पल चिल्लाते हुए आती है, जिसने एक तलवार की मदद से उस लेडी को जान से मार दिया। एप्पल के पास तो डेविड का वो एयर ब्लास्टर होता है, जिसे कि वो डेंजर जोन में ही छोड़कर आ चुका था। डेविड ने भी अब अपने टर्बो बॉय के सूट को चार्ज कर लिया होता है, जो अब पूरी तरीके से रेडी था दुश्मनों पर हमला करने के लिए। हालाँकि डेविड अपने टर्बो बूस्टर की मदद से कई सारे लोगों को जान से मार देता है, लेकिन टाउन लीडर वहां पर आकर अपनी गन निकालता है और एप्पल को शूट कर देता है। उसने तो अगले ही मोमेंट में फ्रेडी और डेविड दोनों को भी गोली मार दी। टाउन लीडर वहां से खुश होकर जा रहा होता है कि उसने लगभग सभी को मार दिया और इन लोगों से उसे अब पानी मिलेगा। लेकिन डेविड तो थोड़ी ही देर में खड़ा हो जाता है अपने पैरों पर, क्योंकि जो गोली टाउन लीडर ने चलाई थी वो एक कैन के ऊपर जाकर लग जाती है, यानी कि डेविड पूरी तरीके से ठीक था। उसने तुरंत ही अपने टर्बो बूस्टर में सारी एनर्जी इकट्ठा की और टाउन लीडर के ऊपर तुरंत ही फायर कर दिया। टाउन लीडर तो इस हमले को सहन नहीं कर पाता और दूर जाकर गिर जाता है। डेविड ने तो बहुत ही कम समय में टर्बो बूस्टर की पूरी पावर्स का यूज करके सारे लोगों को खत्म कर दिया था। अब यहाँ एप्पल डेविड के पास आकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है कि उन्होंने सिचुएशन को हैंडल कर लिया है। दोनों तो एक दूसरे को गले लगाने ही वाले थे, पर अब हमें पता चला कि वो टाउन लीडर जिंदा है, क्योंकि वो कोई इंसान नहीं बल्कि वो भी एक रोबोट था। लेकिन टाउन लीडर एप्पल की तरह कोई अच्छा रोबोट नहीं बल्कि बुरा रोबोट होता है। वो इतना ज्यादा खतरनाक था कि जिन वैज्ञानिकों ने टाउन लीडर को बनाया था उसने तो उन लोगों को ही जान से मार दिया। और अब टाउन लीडर अपने दोनों पैरों पर खड़ा हो जाता है और डेविड को मारने के लिए आगे बढ़ता है। टाउन लीडर ने तो अब अपने अंदर मौजूद सारी रोबोटिक एनर्जी इकट्ठा की और एक लेजर बीम से फायर करने लगा। ये लेजर बीम तो चारों तरफ फैलते हुए लगातार डेविड की बॉडी पर हमला कर रही थी। डेविड को यह समझ में आ चुका होता है कि वो इस लेजर बीम का सामना नहीं कर सकता, इसीलिए उसने जमीन पर पड़ी हुई एक मिसाइल को टाउन लीडर के पास फेंक दिया और फिर अपने इलेक्ट्रिक फायर वाली गन की मदद से उस मिसाइल को ब्लास्ट किया, जिससे कि अगले ही मोमेंट में एक बहुत ही बड़ा चेन रिएक्शन होता है। धमाका इतना ज्यादा बड़ा था कि टाउन लीडर की पूरी बॉडी के चीथड़े उड़ जाते हैं, यानी कि वो टाउन लीडर अब पूरी तरीके से खत्म हो चुका होता है। लेकिन मरते मरते टाउन लीडर ने जिस खतरनाक लेजर बीम से डेविड पर हमला किया था, डेविड को उस हमले से बचाने के लिए एप्पल उसके बीच में आ गई होती है, जिससे कि सारा लेजर बीम का असर एप्पल की बॉडी पर हुआ। एप्पल के भी सिस्टम्स पूरी तरीके से खराब होने के कारण वो भी आखिरी मोमेंट एंजॉय करती है डेविड के साथ। लेकिन अब उस सुनसान जगह पर जोरदार धमाका होने के कारण जमीन फट जाती है। जमीन के अंदर से तो काफी सारा पानी बाहर निकलने लगा था। चौंकाने वाली बात थी कि ये पानी पूरी तरीके से साफ और पीने लायक था, जिसका मतलब होता है कि अब पानी की प्रॉब्लम इस गांव से पूरी तरीके से खत्म हो चुकी थी। एप्पल भी अब डेविड के बॉडी पर अपना सर रखकर डीएक्टिवेट हो जाती है। डेविड तो काफी ज्यादा रो रहा था एप्पल के जाने के कारण, यानी कि वो पूरी जिंदगी भर किसी इंसान से नहीं बल्कि एक रोबोट से प्यार करने लगा था, पर एंड में उसे वो भी छोड़कर चली गई। पर डेविड इस तरीके से हार नहीं मानता और अपने फादर की तरह बनने का ट्राई करने लगता है, यानी कि वो पूरे गांव को सुरक्षित रखेगा और सारे डेवलपमेंट पर ध्यान देगा। इसी तरीके से हमारी ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार वीडियोस में, तब तक के लिए बाय बाय।